नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक कह सकता हूं और बहुत सीरियस टॉपिक है कि भारत में कहीं ना कहीं हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है रिफॉर्म करने की IPC, CrPC इनके अंदर, यानी जो आपराधिक कानून है उनके अंदर सुधार की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और कहीं ना कहीं भारत सरकार ने इस काम को करना शुरू कर दिया है। तो हम इसके बारे में चर्चा करेंगे इस वीडियो में। पीडीएफ के लिए आप लोगों को बता दूं कि पीडीएफ कहां मिलेगी, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिला है, दिया गया है, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं इस वीडियो की पीडीएफ को। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, भारत सरकार द्वारा जो भारतीय दंड संहिता है, दंड प्रक्रिया संहिता होगी, यानी कि जो Indian Penal Code है, Code of Criminal Procedure है and the Indian Evidence Act है, इनके अंदर सुधार करना या फिर कहें कि संशोधन करने की जो प्रक्रिया है वो शुरू कर दी गई है। और भारत सरकार ने बहुत सारे जो हमारे देश के अंदर जो राज्यपाल हैं, जो गवर्नर्स हैं, जो मुख्यमंत्री हैं और जो भारत के जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं और जितने भी हाई कोर्ट हैं हमारे देश में, उनके चीफ जस्टिस हैं, उनसे सुझाव मांगा गया है कि आपको क्या लगता है कि हमें कैसे जो आपराधिक न्याय प्रणाली है इसको सही किया जाए, कि, किन किन सुधारों की हमें जरूरत है, तो इनसे फीडबैक मांगा गया है। और आपको बता दें कि इससे पहले भी 111वीं, 128वीं, 146वीं संसदीय स्थायी समिति यानी स्टैंडिंग कमेटी की रिपोर्ट दी गई है। उन्होंने सिफारिश की थी कि देश के अंदर बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि जो आपराधिक न्याय प्रणाली है उसको रिव्यू किया जाए, बहुत ज़्यादा ज़रूरत है इसकी। खैर, थोड़ा बहुत आपको बैकग्राउंड बता देते हैं कि ये है क्या, कब इसको बनाया गया। जो हमारे देश में हम Indian Penal Code देखते हैं या फिर CrPC देखते हैं या एविडेंस एक्ट देखते हैं जिनके तहत जो सजा दी जाती है, तो हम इन सबको जान लेते हैं कि कब बनाए गए, किन्होंने बनाया। तो आपको पता है कि भारत के अंदर अंग्रेजों ने शासन किया, तो अंग्रेजों ने अपने अकॉर्डिंग इनको बनाया था भारत पे शासन करने के लिए। तो भारत में जो आपराधिक कानूनों का संहिताकरण यानी कि जो कोडिफिकेशन है, यानी कि बनाने वाला कौन है, ब्रिटिश शासन के दौरान ही बनाया गया था। और आज की डेट में हम 21वीं सदी के अंदर जी रहे हैं, आप सोच कर देखो आज की डेट के अंदर भी वही कानून चलाए जा रहे हैं। कौन से कानून? जो अंग्रेजों ने बनाए थे। ये जो अंग्रेजों ने बनाए थे भारत के अंदर, ये कोडिफिकेशन किया था जो आपराधिक कानून है, हमने क्या कर रखा है, थोड़ा बहुत उनको चेंज किया, थोड़ा बहुत चेंज किया, या फिर कई तो ऐसे हैं हमने सेम टू सेम चक लिए हैं, कॉपी पेस्ट मार दिया है, वो आज भी हमारे देश में चल रहे हैं। किन्होंने बनाया था ब्रिटिश के अंदर? यह है Lord Thomas Babington Macaulay. ये जो थे ये आर्किटेक्ट कह सकते हैं इस कोडिफिकेशन का, क्लियर। और जो भारत के अंदर जैसे कि भारतीय दंड संहिता यानी इंडियन Indian Penal Code 1860 हम देखते हैं, या फिर Code of Criminal Procedure 1973 हम जो देखते हैं, जो या हम बात करें Indian Evidence Act 1972 देखते हैं, वो इसी कोडिफिकेशन के तहत चलाए जा रहे हैं। आपराधिक कानूनों को देखिए, जो हमारा देश है और हमारे देश में जो नागरिक रह रहे हैं, जो सिटीजन हैं, नागरिक हैं, वो ये आपराधिक कानून ही बताते हैं कि कैसा रिलेशन है, भाई कैसा ट्रीट करता है एक देश अपने नागरिकों के साथ, उसको स्पष्ट रूप से सामने रखता है ये। क्लियर। अब बात करें कि क्यों जरूरत है हमें, क्या आवश्यकता है। डेफिनेटली ये जो कानून है वो औपनिवेशिक है, यानी कॉलोनियल ईरा के कानून है ये। क्या मतलब हुआ इसका? भाई जो अंग्रेजों ने अपने टाइम में कानून बनाए थे वो एक तरीके से भारत के ऊपर शासन करने के लिए बनाए थे। उनका कहीं से भी ऐसा कोई मोटिव नहीं था कि हम भारत को ऊपर लेके जाएंगे। उन्होंने तो कभी ऐसा सोचा ही नहीं। उन्होंने सोचा कि यहाँ के नागरिकों को दबाया जाए, यहाँ पर शासन करना है। तो उस ढंग की, उस ढंग से जो उनकी मानसिकता थी, तो वहां पर उन्होंने जो कानून बनाए ऑब्वियसली वो कहीं से भी देश के नागरिकों के लिए तो है ही नहीं, तो उनको दबाने के उद्देश्य से वो बनाए गए थे। और सोचकर देखो वो आज भी हम चला रहे हैं बहुत सारे। और दूसरी बात ये है कि अप्रभावी यानी इनइफेक्टिवनेस, भाई जो कानून बनाए जाते हैं वो किस लिए बनाए जाते हैं, सोचो जरा। वो इसलिए होते हैं ना कि जो भी देश के अंदर बुरा काम करने वाला है, जो दोषी है, ऑब्वियसली उनको दंड दिया जाए, यानी उनको पनिश किया जाए, और जो निर्दोष है उनके अधिकारों की रक्षा की जाए। हमारे देश में कहीं ना कहीं हमें यह देखने को मिलता है जो कानून है उनका यूज कॉमन आदमी या कॉमन पीपल है उसको डराने, धमकाने, उसका हैरासमेंट करने का एक साधन बन गया है, जो कहीं ना कहीं एक सच भी है। दूसरी बात कि मामलों की लंबितता, मतलब कि पेडेंसी, मतलब पेंडिंग पड़े हुए हैं बहुत सारे मामले हमारे देश के अंदर। अब देखिए एक रिपोर्ट आई, आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट जो है वो 2018-19, उसमें बोला गया भारत के अंदर, ध्यान से देखना इन्होंने क्या बोला, साढ़े तीन करोड़ मामले, सोचकर देखो कितने, साढ़े तीन करोड़ मामले जो है वो पेंडिंग है, और लगभग कई सामने ऐसे मामले हैं जो एक साल से पेंडिंग पड़े हुए हैं भैया। विशेष रूप से कहां पर हैं ये, जिला और अधीनस्थ यानी जो सबऑर्डिनेट कोर्ट्स हैं उनके अंदर साढ़े तीन करोड़ मामले जो हैं वो पेंडिंग पड़े हुए हैं। सुप्रीम कोर्ट की बात करूं तो अट्ठावन हजार से भी ज्यादा जो है मामले पेंडिंग पड़े हुए हैं। हाई कोर्ट्स की बात करूं पूरे देश के अंदर चालीस, चौवालीस लाख, चौवालीस लाख से भी ज्यादा जो केस हैं वो पेंडिंग पड़े हुए हैं। जो सबऑर्डिनेट कोर्ट है उनके अंदर साढ़े तीन करोड़ मामले पेंडिंग पड़े हुए हैं। और ये इतने पेंडिंग मामले हैं, आप इस सोच कर देखो इनसे क्या साबित हो रहा है। इनसे ये पता चल रहा है, ये एक चीज को दर्शाते हैं और जो सच कर रहे हैं वो ये कि अगर न्याय में देरी यानी न्याय से वंचित, इस कहावत को सच करते हैं। यानी इसका मतलब justice delayed is justice denied. अगर आपको टाइम पर न्याय दिया ही नहीं गया तो आपके साथ न्याय ही नहीं हुआ भैया। ये बात, ये सच साबित करते हैं इतने पेंडिंग मामले, और बहुत गंभीर इशू है ये आज की डेट के अंदर। अब ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट एक टॉपिक या कहें कि पॉइंट मुझे लगा कि विचाराधीन कैदियों की अत्यधिक संख्या, यानी जो huge under trials, under trials का मतलब होता है जिनके ऊपर एक व्यक्ति है, जिनके ऊपर केस चल रहा है, वो जेल के अंदर बंद है भैया, वो जेल के अंदर बंद है। सोचकर देखो हमारे देश के अंदर जितने भी कैदी हैं उसमें से 100% कैदी हैं, उसमें से 67.2% तो ऐसे लोग हैं जिनके ऊपर अंडर ट्रायल है।
भाई इनके ऊपर केस चल रहा है, ये साबित ही नहीं हुए कि भैया दोषी हैं कि नहीं दोषी हैं। अब ऑब्वियसली इसके अंदर दोषी होंगे, लेकिन एटलीस्ट इनके अंदर कुछ निर्दोष हैं। कभी-कभी तो ऐसा देखने को मिलता है, ऐसी रिपोर्ट में भी हमारे सामने आया है कि काफी सारी बात तो ऐसा होता है कि तीस-तीस साल गुजर जाते हैं किसी को न्याय देने में, और जो दोषी होता है जब कहा जाता है इसको सजा दी जाए, भैया पता चलता है उसकी डेथ हो चुकी है, या फिर अंडर ट्रायल के अंदर कुछ लोग ऐसे फंसे हुए हैं जब उनकी बारी आती है भैया वो आठ साल, सोच के देखो आठ से भी ज्यादा साल जो है वो जेल के अंदर बिता चुके होते हैं, और उनको जब सजा दी जाती है तो कहते हैं भैया तीन साल की सजा है। अरे भैया उसने आठ साल जेल के अंदर बिता दिए तुम्हारे अंडर ट्रायल के चलते चलते, उनकी बारी ही नहीं आ रही है। अब एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग तो ये बात बोली जा रही है हमारे देश में दस लाख, दस लाख लोगों पर अट्ठारह जज हैं, होने कितने चाहिए थे? पचास। अट्ठारह, अट्ठारह जज हैं हमारे ऊपर, और कितने होने चाहिए? पचास। तो सोच कर देखो कितनी ज्यादा जरूरत है, कैसे सुधार सकते हैं। ऑब्वियसली जो कोर्ट्स हैं उनकी संख्या बढ़ाओ, जो जस्टिस हैं उनकी जंग, अ, संख्या बढ़ाओ यहाँ पर, ये सब चीजें। अरे ओवरबर्डन है हमारे देश में जस्टिस जो है भाई, जो जजेस हैं उनके ऊपर जो है ओवरबर्डन किया गया है, उनके पास इतने ज्यादा केस हैं वो सोच नहीं पा रहे हैं कौन कौन सा केस कहां कहां पर लेना है, इतनी ज्यादा चीजें चल रही हैं। पुलिस के ऊपर बहुत ज्यादा भार हुआ है। ऐसा नहीं कह रहा हूं कि काम नहीं काम, काम कर रहे हैं, लेकिन उनके ऊपर इतना ज्यादा ओवरबर्डन किया गया है कि भी कभी कुछ काम करना पड़ता है, कभी दूसरे ही एंगल से। वही एक पुलिस व्यक्ति के ऊपर यह भी काम होता है कि वो मर्डर की भी जांच करे, एक क्रिमिनल को पकड़े भी, दो दो काम वो मतलब कि अलग अलग टाइम पे, सोचे कि अलग अलग काम है और उसे सेम टाइम पे करना पड़ रहा है। ये सारी दिक्कतें आ रही हैं जिससे बहुत ज्यादा एक वर्क के ऊपर इफेक्ट पड़ता ही पड़ता है। अब यहां पर देखिए जांच, भैया जांच के ऊपर बोला गया है, देखिए भ्रष्टाचार, अत्यधिक कार्यभार, जैसे मैंने कहा, पुलिस की जवाबदेही, न्याय के त्वरित और पारदर्शी वितरण में एक बड़ी समस्या है। भाई इतनी ज्यादा पुलिस के ऊपर, ऑब्वियसली पुलिस के ऊपर बर्डन है, जजेस के ऊपर बर्डन है, भ्रष्टाचार भी कहीं ना कहीं हमारे देश में है। तो ये सारी चीजें हो रही हैं जिससे बहुत ज्यादा डिले हो रहा है जस्टिस, जिससे बहुत ज्यादा फर्क पड़ रहा है आम नागरिकों। अरे आप सोचो, आप एक व्यक्ति जिसके ऊपर कुछ ना कुछ आ, किसी आप दो, दोषी नहीं हो, आप पीड़ित हो और अब आपको न्याय चाहिए और आपको न्याय मिल नहीं रहा। आप एक ऐसे देश में जो स्वतंत्र देश है, आप उम्मीद करते हो कि मेरी सुनी जाएगी न्यायपालिका के अंदर, और आप जाए जाते हो, दरवाजा खड़खड़ाते हो न्यायपालिका का, और आपको वहां पर न्याय नहीं मिल रहा, आपको वहां पर सिर्फ और सिर्फ डेट्स मिल रही हैं। तो आप सोच कर देखो आपको कितना बीतता है, उन लोगों के ऊपर कितना बीत रहा है। एक तरीके से उनके लिए जो राइट टू जस्टिस है वो तो कहीं मिल ही नहीं पाया उनको। भाई न्याय में देरी, ऑब्वियसली जो बात कहा, जो, जो एक कहावत है, न्याय में देरी यानी न्याय से वंचित।
सही है ये बात। अब आगे जो माधव मेनन समिति है, एक जो कमेटी बिठाई गई थी, उन्होंने 2007 में अपनी रिपोर्ट पेश की थी और इस रिपोर्ट में आपराधिक न्याय प्रणाली यानी CJSI, इन्होंने कहा था बहुत ज्यादा जरूरत है इनको रिन्यू करने या रिव्यू करने की, ये बात बोली गई थी यहां पर। दूसरी बात, एक और रिपोर्ट आई थी मलिमत समिति की रिपोर्ट 2003 में CJSI को अपनी रिपोर्ट सौंपी थी और इन्होंने भी कहा, इनकी बहुत ये एक सीरियस इशू मुझे लगा, इन्होंने कहा कि जो हमारी जो मौजूदा प्रणाली है वो कहीं ना कहीं क्रिमिनल के प्रति यानी जो एक्यूज्ड है उसके प्रति ज्यादा झुकी हुई है, यानी उसको सजा देने में कम इंटरेस्ट दिखा रही है। वहीं वहां पर बात करें पीड़ित, उसको न्याय देने में उसका इतना फोकस नहीं है। तो ये रिपोर्ट इन्होंने निकाली। फिर इन्होंने कहा कि भाई हमारे यहां पर आ, इन्होंने पेश की थी कि CJSI में बहुत ज्यादा सुधार की जरूरत है, इन्होंने पेश किया, लेकिन इनकी रिपोर्ट को लागू ही नहीं किया गया। कमेटी बनती है, कमेटी अपनी रिपोर्ट देती है, लेकिन रिपोर्ट के ऊपर कोई काम नहीं होता। अब सुधार की रूपरेखा क्या होनी चाहिए? भाई एक रिपोर्ट आती है हमारे देश के अंदर जिसमें बोला जाता है, आप सोचकर देखो 2012 में निर्भया केस हुआ, निर्भया केस में कितना टाइम लग गया जो दोषी थे उनको सजा होने में, सोचकर देखो कितना टाइम लगा इनको। सारा देश जानता है कि उन लोगों ने किया, सब कुछ चीजें हो रही हैं, लेकिन बार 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 इनकी सजा को टाला गया। कितना टाइम लगा इनको। और यहां पर एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बात बोली जाइए, भारत के अंदर अगर न्याय चाहिए होता है भाई, न्याय मिलने में लगभग 1445 दिन का टाइम लग जाता है। लगभग ऑन एन एवरेज की बात हो रही है, 1445 दिन, 1445 दिन कम नहीं होते। इनको ईयर के अंदर कन्वर्ट करके देखो तब पता चलेगा 365 दिन का तो एक साल गुजरता है। तो सोच कर देखो उसे कितना टाइम निकालना पड़ेगा। ऑन एन एवरेज की बात कर रहा हूं, किसी में कम लगता है, किसी में तो हद से भी ज्यादा लग जाता है। अब यहां पर क्या रूपरेखा होनी चाहिए? पीड़ितों का संरक्षण, यानी कि जो विक्टिम है उसको प्रोटेक्शन दो भाई। पहले तो जो पीड़ित हैं उनके राइट्स को पहचानो, उनको जानो कि वो वहां पर उनको किस तरीके से हरास किया गया है, फिर उनके राइट्स उनको देने चाहिए। उदाहरण के लिए जो जो विक्टिम है और जो विटनेस है उनके लिए प्रोटेक्शन की योजनाएं चलानी चाहिए, और जितने भी जो बयान हो रहे हैं उस पीड़ित में जो शामिल है उनको अपराध की उसमें शामिल किया जाने की अपराध अपराध पीड़ित के बयानों को उपयोग किया जाना चाहिए और आपराधिक परीक्षणों में पीड़ितों की भागीदारी में जो वृद्धि की जानी चाहिए, उनको बुलाया जाना चाहिए कि हाँ यहाँ पर केस चल रहा है, आपकी गवाही की जरूरत पड़ेगी, आपका वहां पर मौजूद होना जरूरी है ताकि आप देख सकें कि चीजें क्या चल रही हैं। फिर साथ ही साथ जो पीड़ित हैं उनको मुआवजा, पुनर्स्थापन यानी कि वापस सोसाइटी के उनका सोसाइटी के अंदर वापस उनको स्थापित किया जाए, इनकी भी वृद्धि की जानी चाहिए।
साथ ही साथ न्याय अपराधों और अपराधों में मौजूद वर्गीकरण के पुनर्मा-, पुनर्मूल्यांकन को आपराधिक न्यायशास्त्र के सिद्धांतों द्वारा निर्देशित किया जाना चाहिए, जो पिछले चार दशकों में काफी बदल गए हैं। मतलब कि जो नए तरीके के जो ऑफेंस हमारे सामने आए हैं, नए तरीके के जो ऑफेंस हमारे सामने आए हैं, उनको वर्गीकरण किया जाए, उनको क्लासिफिकेशन उनका किया जाए कि भाई हाँ भाई ये अलग टाइप का है और इसको अलग है। कैसे कर सकते हैं? डिग्री ऑफ पनिशमेंट के द्वारा। भाई डिग्री ऑफ पनिशमेंट के द्वारा एक जो एक ऐसा काम है जिसके ऊपर कुछ दो साल की सजा होनी है तो इसको अलग करो, एक ऐसा काम है जिसके ऊपर तीन साल की सजा होनी है तो उसको अलग करो। तो यहां पर इनको ऐसे अलग किया जा सकता है डिग्री ऑफ पनिशमेंट के द्वारा, या फिर उनकी पनिशमेंट किस तरीके की होनी चाहिए इस आधार के ऊपर भी वर्गीकरण किया जा सकता है। जैसे कि यहां पर बोला गया है सामुदायिक सेवा आदेश, सामुदायिक सेवा आदेश हो गया, पुनर्स्थापन आदेश हो गया, तो इनके द्वारा जो है वो एक तरीके से क्लासिफिकेशन या फिर वर्गीकरण किया जा सकता है जो भी अपराध है उनका। IPC और CrPC को सुव्यवस्थित करना, यानी सही ढंग से उनका वर्गीकरण करना ताकि भविष्य में, भविष्य को देखते हुए उनका सही वर्गीकरण किया जाना चाहिए हमें। और IPC के अंदर काफी सारे चैप्टर ऐसे हैं जो ओवरलोडेड हैं, और जो लोक सेवक आयोग है यानी पब्लिक सर्वेंट है उनके खिलाफ विरोध अपराध हो गया, जो एक कंटेम्प्ट ऑफ अथॉरिटी है, जो एक सार्वजनिक शांति है, यहां पर इनको फिर से रीडिफाइन किया जाना चाहिए, उनको संकुचित किया जा सकता है, ये बात बोली गई है। और एक गैर गैर सैद्धांतिक आपराधिक अपराधीकरण को रोकना, भाई इसका क्या मतलब है गैर सैद्धांतिक? इसका मतलब है कि आप किसी अधिनियम को अगर अपराध बना रहे हो, उसको क्रिमिनल, उसको क्राइम एक्ट, एक्ट में मतलब क्राइम घोषित कर रहे हो किसी भी अधिनियम को, किसी भी काम को, तो आप उसको घोषित करने से पहले उसके ऊपर पर्याप्त रूप में उसके ऊपर बहस होनी चाहिए और कुछ सिद्धांत, कुछ प्रिंसिपल वहां पर सेट होने चाहिए कि हमने ये प्रिंसिपल लेते हुए इन सिद्धांतों के तहत हमने इस काम को, इस अधिनियम को क्राइम माना है। अगर ऐसा नहीं होगा, आप बिना वजह ही उनके ऊपर बहस किए, बिना वजह ही उनके आपने सिद्धांत फैक्ट या सिद्धांत नहीं है, उनके कोई प्रिंसिपल नहीं है, आपने उनको अगर अपराध की श्रेणी के अंदर डाल दिया तो सोच कर देखो उससे नए अपराध तो पैदा होंगे ही होंगे, साथ ही साथ जो न्याय प्रणाली है उसकी कहीं ना कहीं मनमानी भी इससे दिखती है। क्लियर हुआ? तो उम्मीद करता हूं कि ये पूर्ण जो टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि कितनी ज़्यादा ज़रूरत है हमारे देश में IPC, CrPC इनके अंदर कहीं ना कहीं चेंजेस किए जाएं जो एक कॉलोनियल सिस्टम से चले आ रहे हैं, फिर कहीं कि जो ब्रिटिश ने भारत में शासन करने के लिए जो कानून बनाए थे वो जो चले आ रहे हैं उनको कहीं ना कहीं बंद किया जाए और एक रीडिफाइन किया जाए लोगों को, लोगों के अधिकारों को देखते हुए। और यहाँ पर ये जो टॉपिक है वो आप लोगों को पीडीएफ के रूप में टेलीग्राम पर मिल जाएगा। इसके लिए मैंने आप लोगों को बताया कि कहाँ पर आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो बेशक लाइक करें, जब सब्सक्राइब करें चैनल को, और ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो क्या कर सकते हैं भैया, शेयर कर सकते हैं चैनल को एज वेल एज वीडियो को भी, उससे मुझे बड़ा मोटिवेशन मिलता है। तो आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.